hello doston, lecture cum demonstration method यानी कि व्याख्यान प्रदर्शन विधि। PEDAGOGY के फुल कोर्स के अंदर जो आप DSSSB PRT TGT PGT even super TET REET इन सब के लिए देख सकते हैं, क्योंकि ये TEACHING METHOD हमने शुरू कर दिए थे चैप्टर नंबर 19 से, तो ये चैप्टर नंबर 21 है। इससे पहले 20 चैप्टर हम कर चुके हैं और ये PEDAGOGY का फुल कोर्स है। जो PEDAGOGY में कमज़ोर हैं तो इस पूरे कोर्स को देखें, और जो PEDAGOGY में अपने आप को होशियार समझते हैं वो तो ज़रूर देखें, क्योंकि आप अगर इस पूरे कोर्स को करते हैं जो कि पूरा एब्सोल्युटली फ्री है, जिसकी प्लेलिस्ट मैंने नीचे बना रखी है, viplav singh नाम है मेरा, back to school पर आप अभी हैं, तो आप लोग टीचिंग एग्जाम को निकाल पाएंगे 100% अपनी सेल्फ स्टडी से बिना किसी पैसे को खर्च किए। टेलीग्राम ग्रुप पर इस पूरे चैप्टर की पीडीएफ भी मैं शेयर करने वाला हूं, तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी शेयर कीजिएगा। और आज की इस पूरी वीडियो को देखिएगा दोस्तों, क्योंकि आज जो हम मेथड करने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है। तो चलिए दोस्त, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के मोबाइल पर पहुंचाएं, प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, लेक्चर कम DEMONSTRATION METHOD, व्याख्यान प्रदर्शन विधि, इसके नाम से ही आप समझ गए कि इसके अंदर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी, एक तो लेक्चर और एक DEMONSTRATION। यानी कि सबसे पहले हमने जो विधि देखी थी वो व्याख्यान विधि थी, और जो दूसरी विधि देखी वो प्रदर्शन विधि थी। तो ये तीसरी विधि ऐसी विधि है जिसके अंदर उन दोनों के गुण मौजूद होंगे। यानी कि व्याख्यान प्रदर्शन विधि में लेक्चर भी दिया जाता है और डेमो भी दिया जाता है, इन दोनों को शामिल किया जाता है। इस विधि में शिक्षक विद्यार्थी के सामने प्रयोग करता है, एक्सपेरिमेंट करता है, डेमो देता है और उसकी इलेबोरेशन देता है, यानी कि उसकी व्याख्या करता है, उसकी समरी आपको प्रोवाइड करता है। एक टीचर आता है, प्रयोग आपके सामने करता है और लेक्चर भी साथ-साथ देता है। तो लेक्चर और डेमो दोनों इसके अंदर यूज होते हैं। अब इस टाइम पर जो प्रयोग टीचर दिखाता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, और अगर ज़रूरत पड़े तो बच्चों को भी प्रदर्शन कार्य के अंदर शामिल कर लिया जाता है, जिससे थोड़े बहुत बच्चे एक्टिव रहते हैं। यानी कि एक टीचर है, वो यहाँ पर डेमो भी दे रहा है और वो यहाँ पर लेक्चर भी दे रहा है। उसने अपनी हेल्प के लिए 30 बच्चों में से 3 बच्चे उठा लिए कि मेरी एक्सपेरिमेंट में हेल्प करो, मेरी डेमो देने में हेल्प करो। तो बाकी के 27 बच्चों को तो एक्सपेरिमेंट और डेमो खुद लेने का मौका नहीं मिला। तो इसीलिए टीचर क्वेश्चन तो 30 के 30 बच्चों से पूछता है कभी-कभी, यह भी मैंडेटरी नहीं है, और सभी बच्चे में से सिर्फ कुछ बच्चे ही शामिल हो पाते हैं इस डेमो में, बाकी को लाभ नहीं मिल पाता। क्यों? क्योंकि बाकी के जैसे 3 बच्चों को शामिल किया तो बाकी के 27 बच्चे निष्क्रिय हो गए।
पैसिव हो गए, सिर्फ वो एक लिसनर हो गए, वो सिर्फ लिसन कर रहे हैं और शिक्षक की ओर देखते हैं, सिर्फ व्यूवर हो गए। जब एक्सपेरिमेंट चलेगा, डेमो चलेगा, गुरुजी उसके बारे में लेक्चर देंगे तो वो सिर्फ सुनेंगे और देखेंगे और उनको कुछ करने का मौका नहीं मिलता। इसीलिए ये विधि टीचर सेंटर्ड कहलाएगी, क्योंकि हर बच्चे को इसके अंदर मौका नहीं मिलता डेमो देने का। अब अगर हम बात करें लेक्चर मेथड की और DEMONSTRATION METHOD की कंपैरिजन की इस वीडियो इस जो है मेथड से, तो ये मेथड डेमो DEMONSTRATION METHOD और LECTURE METHOD से बेटर है। क्यों? क्योंकि ये दोनों के अच्छे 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 गुण जो है उनको शामिल कर लेता है, ठीक है। और अगर आपको अवसर मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को आप जो है डेमो में शामिल करें, आप अगर इस विधि का यूज़ करें तो। अब जब LECTURE DEMONSTRATION METHOD यूज़ होता है तो इसके स्टेप कौन से होते हैं? देखिए, सबसे पहला जो छह स्टेप होते हैं। सबसे पहले आप योजना बनाते हैं, यानी कि आपको किस चीज़ का डेमो देना है या आपको कौन सा एक्सपेरिमेंट करना है, ठीक है। सबसे पहले तो आप योजना ही बनाएँगे। तो जब आप पहले ही पहला स्टेप लेंगे योजना बनाना, मेकिंग प्लान्स, उसमें तीन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। शिक्षक की तैयारी, जो भी डेमो के अंदर एक्सपेरिमेंट के अंदर इक्विपमेंट लगेंगे उन उनका अरेंजमेंट करना, और उसको एक्सपेरिमेंट को आप बच्चों के सामने करने से पहले खुद करके देखेंगे। क्यों? अगर बच्चों के सामने एक्सपेरिमेंट फेल हो गया तो बच्चे हंसेंगे और बोलेंगे टीचर को ही नहीं आता, और कई बच्चे सोचेंगे जो मोटिवेटेड थे कि टीचर से ही नहीं हो रहा तो हमसे कैसे होगा। तो जो बच्चे सीरियस नहीं थे वो और ज़्यादा सीरियस नहीं रहेंगे, और जो बच्चे सीरियस थे उनका दिल टूट जाएगा, आपके ऊपर से भरोसा उठ जाएगा। इसीलिए शिक्षक को पहले से ही जो है जो भी डेमो दे, जो भी एक्सपेरिमेंट करे, वो पहले से कर लेना चाहिए। तो पहले स्टेप पर योजना बनाना होगा और उसमें तीन चीज़ों का ध्यान रखेगा। दूसरा होगा सबमिशन, प्रस्तुतिकरण, यानी कि जब प्रस्तुतिकरण करने की बारी आएगी तो विद्यार्थियों के अनुभव के आधार पर जो स्टूडेंट उसके सामने बैठे हैं उनके प्रीवियस नॉलेज क्या है और बच्चों के एक्सपीरियंस उस चीज़ से रिलेटेड क्या है, यानी कि बच्चों ने ऐसा एक्सपेरिमेंट पहले देखा है या नहीं है, जो एक्सपेरिमेंट आप देने जा रहे हो उसके बारे में बच्चों को पहले से नॉलेज है या नहीं, आप दूसरे स्टेप पर देखेंगे। तीसरे स्टेप पर आप ये देखकर जो है इलेबरेशन कर देंगे, आप समरी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप जो है समरी प्रोवाइड करने के बाद प्रयोग का प्रदर्शन करेंगे, और जब आप चौथे स्टेप पर जाएँगे यहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ऐड करने की सोचेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को प्रदर्शन कार्य में अपने साथ लगाऊँ मैं। फिर आपने जो प्रदर्शन किया है उसके बारे में मेन मेन पॉइंट आप कहाँ पर लिखेंगे, ब्लैक बोर्ड पर लिखेंगे। याद रखना LECTURE CUM DEMONSTRATION METHOD में जब सब कुछ हो जाए तो छठे स्टेप में ब्लैक बोर्ड पर मेन मेन चीज़ें लिख दी जाती हैं, और फिर बाद में आप बच्चों से कुछ प्रश्न पूछना चाहें तो पूछ भी सकते हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए। तो ये सिक्स स्टेप्स होते हैं दोस्तों, किसके अंदर सिक्स स्टेप होते हैं आपके LECTURE DEMONSTRATION METHOD में। अब इसके गुण देख लेते हैं।
अब देखिए, पहला गुण ये है कि ये शिक्षक केंद्रित विधि है, इससे शिक्षक को सुविधा हो जाती है। दूसरा है, प्राथमिक उच्च प्राथमिक विद्यालयों के लिए अधिक उपयोगी है। अब देखिए, एक चीज मैं बता देता हूं कि यहां पर ये प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों के लिए ज़रूरी क्यों है? इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कई ऐसे एक्सपेरिमेंट होते हैं, अभी बच्चे हैं छोटे, और ऐसे बच्चों के हाथ में ऐसे एक्सपेरिमेंट की चीज़ें देना कई बार ठीक भी नहीं रहता, तो कई बार इसको यूज़ कर लिया जाता है। इसमें लेक्चर और डेमो दोनों जुड़े हुए हैं, तो कुछ ना कुछ एज मिलता है इसको बाकी टीचर सेंटर्ड विधियों से, इसीलिए इसको यूज़ कर लेते हैं। विज्ञान विषय में काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। क्यों? क्योंकि इससे टीचर LECTURE METHOD में जो दिक्कत आ रही थी कि कुछ दिखा नहीं पा रहा था, इसमें लेक्चर के साथ कुछ दिखा भी पाता है, तो विज्ञान शिक्षण में ये यूज होती है। विद्यार्थियों को व्यक्तिगत एवं प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करने हेतु व्यवहारिक अवसर प्रदान करती है, यानी कि 30 में से चाहे 3 बच्चों को डेमो टीचर के साथ करने का मौका मिला, लेकिन कुछ बच्चों को तो प्रत्यक्ष अनुभव मिला ही। शिक्षक के साथ प्रदर्शन कार्य में सहयोग करने वाले विद्यार्थियों को करके सीखने का अवसर मिलता है। वही बात जो मैंने बताया कि चाहे 30 में से 3 बच्चों को शामिल किया इसमें टीचर ने, लेकिन कुछ बच्चों को तो लर्निंग बाय डूइंग से इसके अंदर कर, जो है सीखने का मौका मिलता है। और शिक्षक का सहयोग करने से विद्यार्थियों की रुचि बढ़ती है, इससे जो भी चीज़ पढ़ते हैं, खास करके विज्ञान। संपूर्ण कक्षा सामूहिक रूप से प्रेक्षण करती है, यानी कि इसके अंदर जब लेक्चर और DEMONSTRATION साथ दिया जाता है तो इसके अंदर ग्रुप ऑब्जर्वेशन होता है, यानी कि जितने बच्चे अपनी सीट पर बैठकर देख रहे हैं, जो भी बच्चे सीट पर बैठे हैं वो अपने टीचर को डेमो देते हुए सुनते हैं और देखते हैं, तो यहाँ पर ग्रुप ऑब्जर्वेशन होता है। प्रेक्षण का मतलब होता है ऑब्जर्व करना, ऑब्जर्वेशन। यह विधि व्याख्यान विधि से थोड़ी खर्चीली और प्रभावी है। बिल्कुल, व्याख्यान विधि में से बस टीचर आ गया, उसने लेक्चर दे दिया, काम खत्म, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं। लेकिन यहाँ पर चीज़ें भी लानी पड़ेंगी जिनका डेमो देना पड़ेगा। एक्सपेरिमेंट में जितने भी चीज़ें होंगी जिनका अरेंजमेंट टीचर पहले करता है पहले स्टेप में, वहाँ पर थोड़ा सा पैसा खर्च करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन ये बेटर है व्याख्यान विधि से। अब इसके दोष देख लेते हैं। इसमें विद्यार्थी निष्क्रिय रहते हैं, <clears throat> मैक्सिमम जो स्टूडेंट होते हैं इसके अंदर पैसिव रहते हैं, लिसनर और व्यूअर होते हैं, देखने और सुनने वाले, इसलिए ये अच्छी विधि नहीं है। ये सभी स्टूडेंट के लिए ज़रूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि बच्चे सिर्फ देखकर और सुनकर सीखे ज़रूरी नहीं है, लर्निंग बाय डूइंग पर बेस्ड नहीं है। व्यक्तिगत रूप से ध्यान नहीं दिया जाता। मैंने आपकी एक गुण बताया था कि ग्रुप ऑब्जर्वेशन होता है, इसमें एक टाइम पर बहुत सारे बच्चे देख रहे होते हैं और टीचर ये नहीं मूल्यांकन कर पाता कि किस बच्चे को नहीं समझ में आ रहा।
हर एक बच्चे को लर्निंग बाय डूइंग या प्रत्यक्ष अनुभव करने का मौका नहीं मिलता। जैसे तीस में से तीन बच्चों को मिल गया, लेकिन बाकी के सत्ताईस को तो मौका नहीं मिला इसमें। इसके अंदर टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, क्योंकि डेमो भी दो, लेक्चर भी दो, उसके बाद ब्लैक बोर्ड पर भी लिखवाओ, छः स्टेप टोटल होते हैं, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इसमें। जो विद्यार्थी औसत से कम क्षमता वाले होते हैं उनके लिए उपयोगी नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर व्यक्तिगत ध्यान देना पड़ता है। यहां पर देखिए व्यक्तिगत रूप से ध्यान नहीं दिया जाता है। यह पॉइंट आपने देखा था, यह पॉइंट आपने देखा कि पर्सनली किसी पर इंडिविजुअल तरीके से ध्यान नहीं दिया जाएगा, पूरा ग्रुप एक साथ पढ़ता है। इसीलिए जो स्टूडेंट थोड़े से कमजोर हैं उनको इससे फायदा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उनको व्यक्तिगत ध्यान देने की जरूरत है उनके ऊपर। व्यक्तिगत रुचि, पूर्व ज्ञान, क्षमता एवं सीखने की गति पर ध्यान नहीं दिया जाता। यानी कि टीचर को कोई फर्क नहीं पड़ता तीस बच्चों से, वो आएगा, डेमो देगा, लेक्चर देगा, आपको समझना पड़ेगा, चाहे आप उसके बारे में कुछ जानते हो ना जानते हो, ना तो बच्चे की रुचि है या नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं, कोई लेना देना नहीं इस चीज़ का। टीचर ये बिल्कुल कंसीडर नहीं करता कि जिस चीज़ का डेमो देने जा रहा है बच्चा उसके अंदर इंटरेस्टेड है या नहीं है। यानी कि बच्चे की रुचि, पूर्व ज्ञान, क्षमता और सीखने की गति पर ध्यान नहीं दिया जाएगा, टीचर कंट्रोल करेगा हर एक चीज़ को। उच्च कक्षाओं में लाभप्रद नहीं है। क्यों? क्योंकि उच्च कक्षाओं में बच्चे लर्निंग बाय डूइंग से सीखेंगे, एक्सपेरिमेंटल मेथड से, जिसमें एक्सपेरिमेंट बच्चे करेंगे खुद। छोटी क्लास के लिए ज़रूरी है क्योंकि कई चीज़ों के एक्सपेरिमेंट बच्चों को खुद करने के लिए नहीं दिए जा सकते, तो ये उच्च कक्षाओं के लिए लाभप्रद नहीं है। तो आज की जो ये क्लास थी दोस्तों, उसके अंदर हमने व्याख्यान विधि लेक्चर मेथड देखा, लेक्चर और डेमोन्स्ट्रेशन मेथड देखा, जो कि थर्ड टीचर सेंटर्ड में हमारा मेथड था। इसके आगे जो चैप्टर नंबर 22 वगैरह चलेंगे उसमें हम चाइल्ड सेंट्रिक मेथड का जो है <clears throat> क्लासेस शुरू कर देंगे। इस विधि के अंदर दोस्तों मैंने बहुत सारी चीज़ें जो है कवर की। इसके अंदर मेरा मेन एम था कि आप यहाँ पर फ्री में चीज़ें पढ़कर उठे। फ्री मेरा मेन एम ये है कि आप PEDAGOGY में तगड़े हो जाओ, और इसके अंदर मैंने कम टाइम में मैक्सिमम चीज़ें आपके साथ शेयर की। इसी चीज़ को मैं एक घंटे की क्लास भी बना सकता था, लेकिन बेवजह की बातें करके और बेवजह किसी चीज़ को खींच के कोई फ़ायदा नहीं है। पूरे के पूरे चैप्टर हम करेंगे, बस वीडियोस को लाइक शेयर करें। अब तक 20 चैप्टर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लो, क्योंकि ये ऐसे चैप्टर्स आपको दोस्तों यूट्यूब पर नहीं मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात करता हूँ। वीडियो को लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है ताकि यूट्यूब को लगे कि वीडियो काम की थी, वरना ऐसी वीडियोस को यूट्यूब शेयर नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। Take care.